हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET Paper 2 के लिए एरिया और Perimeter से रिलेटेड कुछ Important Questions करेंगे। ये जो क्वेश्चन है हमारे सीटेट एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, area of rhombus is 240 centimetre square if one of its diagonal is of length 30 centimetre then perimeter of the rhombus is. तो ये बोला गया कि रोम्बस का जो एरिया है वो हमें दे रखा है और एक डायगोनल दे रखा है, ठीक है। ये हमारा रोम्बस है, इसकी चारों साइड क्या होती है, इक्वल होती है, ठीक है। और इसके जो एक डायगोनल है वो दे रखा है हमें और दूसरा डायगोनल हमें नहीं पता, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है इसका एरिया गिवन है, एरिया का हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है, एक बटे दो डायगोनल वन इंटू डायगोनल टू। ये हमारा डायगोनल वन है और ये हमारा डायगोनल टू है, ठीक है। तो one by two into D one into D two होता है। तो यहाँ पर अगर मैं डी टू निकालूँ, डी वन हमें दे रखा है कितना, तीस सेंटीमीटर, और डी टू हमें नहीं पता, ठीक है। तो ये जो है हमारा 240 के इक्वल है, तो इसको कैंसिल करा तो ये 15, तो डी टू जो आ गया हमारा 240 बटे में 15 हो गया। तो इसको काटेंगे पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच अट्ठे चालीस, तीन से काटा तीन एकम तीन, तीन छः अठारह। तो डायगोनल वन जो है हमारा वो हमारा 30 सेंटीमीटर है और डायगोनल टू जो है हमारा वो आया कितना, 16 सेंटीमीटर, ठीक है। अब हमें क्या बोला, Perimeter बताना है, उसके लिए हमें साइड निकालनी पड़ेगी। तो देखिए ये जो डायगोनल है डी वन, ठीक है, ए बी सी और डी, यहाँ पर जो है ए सी हमें दे रखा है 3 सेंटीमीटर और जो है बी डी दे रखा है वो 16 सेंटीमीटर। अब ये जो बाइसेक्ट करेंगे इक्वल डिस्टेंस पे बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है, और 90 डिग्री का एंगल बनता है यहाँ। तो ये जो है हमारा 30 था तो ये 15 हो जाएगा और ये जो डी टू है वो 16 था तो ये हमारा 8 हो जाएगा। अब यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ए बी का स्क्वायर जो है वो इक्वल होगा ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ ए का स्क्वायर। तो ओ बी जो है हमारा 8 है तो 8 का स्क्वायर और ये है 15 का स्क्वायर, तो 64 प्लस 225 ये होगा हमारा 289। तो ए बी जो आएगा हमारा अंडर रूट 289 किसका होता है, 17 का, तो 17 सेंटीमीटर जो आया हमारा इसकी साइड आई है, ठीक है। अब इसकी सारी साइड इक्वल होती है तो इसका जो Perimeter हो जाएगा फोर इंटू सेवनटीन, ठीक है। तो ये कितना, सात चौक अट्ठाईस और सात चार और ये दो छः, तो 68 सेंटीमीटर इसका Perimeter हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है length of a rectangular field is thrice its breadth.
If perimeter of the field is four hundred metre then two into length plus three into breadth is equal to. किसी आयताकार खेत की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैं एक रेक्टेंगल बना लेता हूँ, ठीक है। इसकी जो लंबाई है, ठीक है, इसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। चौड़ाई अगर हम x ले लें, ठीक है, तो इसकी जो लंबाई है L होगी तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है। ये हमारा ब्रेथ है। अब बोला इसका जो Perimeter है वो 400 मीटर है, तो Perimeter का जो फॉर्मूला होता है परिमाप का होता है two into length plus breadth. तो टू इंटू लेंथ हमारे पास है थ्री एक्स, ब्रेथ हमारे पास एक्स है और ये हमारा 400 के इक्वल है, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर ले, दो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो four x is equal to two hundred और x equal to two hundred upon में फोर, कैंसिल करेंगे तो फिफ्टी मीटर आ गया, ठीक है। तो जो ब्रेथ है वो हमारी फिफ्टी मीटर है और लेंथ जो है हमारा three into fifty, one fifty metre. हमें बोला टू इंटू लेंथ, तो टू इंटू लेंथ हमारा one fifty plus three into breadth fifty, तो ये हो जाएगा दो सौ पचास और ये हो जाएगा हमारा तीन सौ, ठीक है, प्लस ये हो जाएगा हमारा डेढ़ सौ। तो इनको अगर ऐड करेंगे तो चार सौ, ये पचास, चार सौ पचास मीटर जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला है, अब इसमें बोला है the perimeter of a trapezium, A B C D एक ट्रेपेजियम है, ठीक है, उसका Perimeter है नब्बे centimetre and the length of each of its non parallel side A D and B C is seventeen centimetre. तो यहाँ पर ट्रेपेजियम ड्रॉ कर लेते हैं, तो ट्रेपेजियम हमारा ये हो गया, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा ए बी सी और डी, ठीक है। नॉन पैरेलल साइड हमारे पास ए डी और बी सी है, ठीक है। तो ए डी जो है वो भी सत्रह है और बी सी वो भी सत्रह है। If area of trapezium is 420 centimetre square then distance between two parallel side of trapezium is. हमें यहाँ पर जो है इन दोनों पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस बताना है, ठीक है। ये जो है ए डी और ये ले लिया हमने ई, ठीक है, इनके बीच का डिस्टेंस बताना है कितना होगा। तो यहाँ पर जो है इसका Perimeter हमें दे रखा है, वो दे रखा है A B plus B C plus C D plus D A, ये नब्बे हो गया। अब देखिए जो नॉन पैरेलल साइड है वो सत्रह सत्रह की है, मतलब कि ए बी हमें नहीं पता, बी सी जो है हमारा सत्रह है, सी डी हमें नहीं पता, और ये जो है हमारा ये भी सत्रह है, ठीक है। तो A B plus C D कितना होगा, नाइन्टी माइनस थर्टी फोर, तो दस में से चार गए छः, आठ में से तीन गए पाँच, ये आया हमारा ए बी और सी डी, मतलब पैरेलल साइड को ऐड करने पर जो आ रहा है छप्पन आ रहा है, ठीक है। सी डी इसको मैंने ए ले लिया और ए बी जो हमारा बी हो गया, पैरेलल साइड ए बी हो गया, उसका सम छप्पन आ रहा है। अब इसका एरिया हमें दे रखा है, तो इसका जो एरिया होता है ट्रेपेजियम का वो होता है one by two into sum of parallel side, मतलब कि A B plus C D into H, ठीक हो, ये आ गया इंटू एच। तो वन बाई टू इसका सम हमें दे रखा है छप्पन और एच हमें नहीं पता, एरिया दे रखा है हमें कितना चार सौ बीस, ठीक है। इसको कैंसिल किया ट्वेंटी एट आ गया, तो एच जो आया फोर ट्वेंटी अपॉन में ट्वेंटी एट, सात से काटा सात चौक अट्ठाईस, सात छः बयालीस, चार से काटा ये पंद्रह, तो पंद्रह सेंटीमीटर जो है वो डिस्टेंस होगा पैरेलल साइड के बीच का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। अगला है area of a triangle of side 45 centimetre, 51 centimetre and 24 centimetre is equal to the area of a rectangle of length 30 centimetre, then perimeter of rectangle is. तो यहाँ बोला है कि एक ट्रायंगल है, ठीक है, इसकी जो साइड है एक है 45, एक है इक्यावन और एक है 24, दोनों का जो है एरिया इक्वल है। रेक्टेंगल जो है इसकी जो लेंथ है वो 30 सेंटीमीटर है, हमें ब्रेथ नहीं पता, ठीक है, दोनों का एरिया लेकिन इक्वल है। तो देखिए ये जो ट्रायंगल की साइड दे रखी है, अगर मैं यहाँ पर साइड लिखूँ 45, 51 और 24, ठीक है, इनका अगर रेशो निकालूँ, ठीक है, इन तीनों साइड का रेशो निकाल लूँ तो तीन से कैंसिल करेंगे तो ये हमारा आएगा 15, ये आएगा हमारा 1 और ये 17 और ये आएगा हमारा कितना 8। अब देखिए दो साइड का अगर मैं स्क्वायर करके सम करूं, 15 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर बराबर आएगा 17 के स्क्वायर के, ठीक है, तो मतलब ये पाइथागोरस ट्रिपलेट बन रहा है। अगर पाइथागोरस ट्रिपलेट बन रहा है तो ये जो ट्राइंगल बनेगा वो हमेशा राइट एंगल ट्राइंगल ही बनेगा। सबसे बड़ी साइड हमारी हो जाएगी 51 सेंटीमीटर और बाकी लेंथ और ब्रेथ में से किसी को भी रख लीजिए, ये ले, ये ले लिए 24 और ये लिया 45, ठीक है। तो इसका जो एरिया होगा वो होगा one by two base into height, ठीक है, बेस और हाइट आप किसी को भी लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दो से कैंसिल करा 12 हो गया, ठीक है, तो बारह पंजे साठ, बारह चौक अड़तालीस और छः चौवन हो गया, 540 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया है ट्राइंगल का। तो सेम एरिया हमारा रेक्टेंगल का होगा, तो दोनों का एरिया इक्वल बोला है, तो length into breadth equal to five four zero, तो लेंथ हमें 30 दे रखा है तो ब्रेथ हमारा कितना हो जाएगा 540 बटे तीस, कैंसिल करा तीन से, तीन एकम तीन, तीन और तीन अट्ठे चौबीस, तो ब्रेथ जो आया इसका आया है 18 सेंटीमीटर। हमें बोला है इसका क्या बताना है परिमाप, तो इसका Perimeter हो जाएगा two into length plus breadth, लेंथ इसका तीस है, ब्रेथ हमारा अठारह है, तो two into forty eight ninety six centimetre, ninety six centimetre इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है the area of a circular field is fifteen thousand four hundred metre square, what is the cost of fencing the field at twelve point five per metre. एक वृत्ताकार खेत का जो क्षेत्रफल हमें दे रखा है, इसके चारों ओर बाड़ लगाने की लागत जो है साढ़े बारह रुपये प्रति मीटर की दर से क्या होगी। तो सर्कुलर फील्ड है, ठीक है, ये सर्कुलर फील्ड हो गया। अब हमें इसका एरिया दे रखा है, इसका जो एरिया होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ये है पंद्रह हज़ार चार सौ, ठीक है। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है, आर हमें नहीं पता, one five four double zero, तो आर स्क्वायर निकालेंगे तो one five four double zero, सात ऊपर और बाईस नीचे, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह चौक चवालीस, फिर दो से काटा तो आया सेवन डबल ज़ीरो, तो आर स्क्वायर आया हमारा फोर्टी नाइन डबल ज़ीरो, तो आर की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सत्तर, ठीक है। इसका जो रेडियस है वो आ गया सत्तर मीटर का। हमें बोला है हमें फेंसिंग करनी है, तो मतलब बाहर की बाउंड्री पर ही होगी फेंसिंग, तो उसके लिए हमें इसका सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा, Perimeter. तो इसका जो सरकमफ्रेंस है वो होता है टू पाई आर, तो two into twenty two by seven into radius हमारा सत्तर हो गया, कैंसिल करा दस, ये हो गया फोर फोर ज़ीरो मीटर, ये इसका Perimeter हो गया। अब कॉस्ट है साढ़े बारह रुपये एक मीटर की, तो टोटल जो कॉस्ट आएगी, टोटल लागत जो आएगी वो कितनी होगी, चार सौ चालीस गुना बारह पॉइंट पाँच, तो इससे गुना कर लेते हैं, वन टू फाइव फोर फोर बीस और ये दस पाँच five zero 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 five five, पचपन सौ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है the perimeter of a parallelogram is thirty six centimetre and its ratio between two adjacent side is two is to one. If the altitude corresponding to the smaller side is ten centimetre, what is the area. तो यहाँ पर एक पैरेललोग्राम बना लेते हैं पहले हम, ठीक है, ये पैरेललोग्राम हो गया और यहाँ ये बोला गया है, ये ए बी सी और डी हमने इसका नाम दे दिया, ठीक है। Perimeter हमें दे रखा है छत्तीस सेंटीमीटर, ठीक है, और जो है टू एडजेसेंट साइड का रेशो मतलब ए बी और सी डी ले लेते हैं, तो ये हमारा टू एक्स ले लिया और ये वन एक्स हो गया, ठीक है। अब इसका Perimeter दे रखा है, इसकी अपोजिट साइड बराबर होती है, तो ये वन एक्स हो गया, ये टू एक्स हो गया, तो इसका जो Perimeter होगा वो होगा हमारा टू X plus one x plus two x plus one x, सारी साइड का सम होता है, तो ये आएगा सिक्स एक्स बराबर छत्तीस, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू आ गई छत्तीस बटे छः, छः हो गया। तो हमारे पास जो ए बी है वो आएगा टू इंटू सिक्स बारह सेंटीमीटर, और बी सी जो है वो आएगा हमारा सिक्स सेंटीमीटर। अब यहाँ बोला है if the altitude corresponding smaller side is ten centimetre, ठीक है, स्मॉलर साइड पर अगर हम ऑल्टीट्यूड डालेंगे इस तरीके से, ठीक है, तो ये टेन सेंटीमीटर है। अब ये बोला है हमें कि जो इसका एरिया क्या होगा, तो एरिया जो होता है वो होता है बेस इंटू हाइट, ठीक है। तो अगर कॉरस्पॉन्डिंग स्मॉलर साइड पे तो बी सी हमारा बेस हो गया, हाइट हमारा डी ई हो जाएगा, डी और ई। तो छः गुना दस जो है हमारा साठ सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका एरिया होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है the cost of polishing a circular table of diameter 1.6 metre at the rate of thirty rupees per metre is approximate. तो पाई की वैल्यू ये यूज़ करनी है, तो सर्कुलर टेबल है, ठीक है, तो इसका डायमीटर जो दे रखा है वो है 1.6 मीटर, तो रेडियस इसका जो होगा 0.8 मीटर हो जाएगा, इसका हाफ, ठीक है। तो अब हमें बोला है कॉस्ट बतानी है पॉलिशिंग की, तो यहाँ पर जो है इसका एरिया आएगा, तो एरिया जो होगा वो होता है पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू है three point one four, radius है हमारा zero point eight into zero point eight हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री पॉइंट वन फोर को आठ आठ चौंसठ हो गया, सिक्स टी फोर से गुना कर देते हैं ज़ीरो पॉइंट करके, यह आ गया सोलह का छः एक हासिल, चार एक पाँच और तीन चौक बारह, छः चौक चौबीस, छः सात आठ, छः तिया अठारह, ठीक है। ऐड करा six nine zero zero two, point हमारा लग जाएगा चार के बाद, ठीक है। तो two point zero zero nine six cent metre square इसका एरिया है। अब कॉस्ट जो है फेंसिंग की तीस रुपये है एक मीटर की, तो इसको मल्टीप्लाई बाय थर्टी कर देते हैं। तो तीन से अगर हम गुना कर, तीस से गुना करें, इनसे कर लेते हैं पहले, तो ये आएगा तीन छः अठारह, तीन निम सत्ताईस, एक अट्ठाईस, फिर ज़ीरो, तीन तीन दूनी छः, पॉइंट हमारा लग जाएगा तीन के बाद, क्योंकि चार के बाद ये है और एक ये हमारा जो ज़ीरो है वो पॉइंट एक हटा देगा, तो साठ point two nine two eight है, तो सिक्सटी पॉइंट टू थ्री हो जाएगा। अगर इसको हम अप्रॉक्सीमेट निकालें साठ पॉइंट तीन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है base and the corresponding altitude of triangle are in the ratio five is to three, if the area is this then altitude is. तो एक ट्राइंगल बना लेते हैं, अब यहाँ पर जो है ए बी सी एक ट्राइंगल है, बेस और ऑल्टीट्यूड का जो रेशो है, बेस हमारा ये हो गया, ऑल्टीट्यूड हमारा सी और ई हो गया, ठीक है। ए बी और सी ई का रेशो जो दे रखा है वो फाइव इस टू थ्री का दे रखा है, तो ये अगर हम फाइव एक्स ले लें तो हाइट इसकी थ्री एक्स हो जाएगी। एरिया जो होता है ट्राइंगल का वो होता है one by two into base into height, ठीक है। तो वन बाई टू बेस हमारा है फाइव एक्स, हाइट हमारा है थ्री एक्स और ये दे रखा है एक सौ बीस, ठीक है। तो इसको करेंगे पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह एक्स स्क्वायर बटे दो, ये एक सौ बीस, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आएगी एक सौ बीस गुना दो बटे पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो एक्स स्क्वायर जो आया हमारा वो आया सिक्सटीन, तो एक्स की वैल्यू हो गई फोर, ठीक है। यानी कि जो बेस है इसका पाँच चौक बीस सेंटीमीटर हो गया और हाइट जो है पाँच चार तिया बारह, चार तिया बारह सेंटीमीटर। हमें बोला क्या था, तो इसका बोला था ऑल्टीट्यूड, तो ऑल्टीट्यूड हमारा सी ई है जो कि बारह आया है, तो बारह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हमें दे रखा है and the distance between the two parallel side. Trapezium यहाँ ड्रॉ कर लेते पहले, तो ये हमारा ट्रेपेजियम है ए बी सी और डी, ठीक है। इसका एरिया जो दे रखा है हमें वो दे रखा है बाईस सौ पचहत्तर और जो पैरेलल साइड जो है and the distance between the parallel side, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस दे रखा है वो पैंतीस दे रखा है। If the parallel sides of a trapezium are in the ratio five is to eight, जो पैरेलल साइड है ये हमने ए ले लिया और ये हमारा बी है, ठीक है। ए और बी पैरेलल साइड है, दोनों का जो रेशो है ए इज टू बी जो दे रखा है वो दे रखा है फाइव इज टू एट का। हमें बताना है लॉन्गर साइड जो है पैरेलल में वो कौन सी होगी, ठीक है। तो हमने ए ले लिया फाइव एक्स और बी ले लिया एट एक्स। इसका एरिया जो होता है वो होता है half sum of parallel side A plus B into height, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, ठीक है। तो वन बाय टू, ये ए हमारा है फाइव है और बी हमारा एट है, तो दोनों का सम करेंगे तो तेरह एक्स हो गया और एच हमारा पैंतीस है और एरिया है बाईस पिचहत्तर, ठीक है। तो एक्स की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, बाईस पिचहत्तर गुना दो ऊपर और तेरह और पैंतीस नीचे। इसको कैंसिल करा, सात या इक्कीस और सात पंज पाँच से करा तो पाँच सत्ते पैंतीस हो गया। इसको काटेंगे तो पाँच चौक बीस, फिर दो बचा पाँच पच्चीस और ये पच्चीस, सात से काटा सात छः बयालीस, सात पंजे पैंतीस, ठीक है। तेरह से कैंसिल करा तेरह पंजे पैंसठ हो गया और ये हो गया पाँच दूनी दस, दस सेंटीमीटर जो है हमारा एक्स आया है। तो ए जो है वो हो गया five into ten fifty centimetre, B हो गया eight into ten eighty centimetre. पूछा क्या था, समांतर भुजाओं में सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, तो आ गया हमारा अस्सी सेंटीमीटर। नेक्स्ट है The length of a diagonal of a rhombus are 24 centimetre and 70 centimetre. ठीक है, दोनों डायगनल की लेंथ हमें दे रखी है। What is the length of side of a rhombus? तो यहाँ पर एक रोम्बस ड्रॉ कर लेते हैं पहले। रोम्बस की सारी साइड इक्वल होती है और हमें ये भी पता होना चाहिए इसके जो डायगनल है बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पर। ठीक है, तो ए बी सी डी और ये ई हो गया। अब ई पे कट कर रहे हैं तो मतलब जो ए सी अगर हम ले लें, ए सी हमारा अगर सत्तर सेंटीमीटर है, ठीक है, तो जो ए ई है वो हाफ हाफ में हो जाएंगे, ये हो जाएगा पैंतीस, ये भी पैंतीस हो जाएगा, और डी बी जो है हमारा चौबीस है तो ये भी हाफ हो जाएगा, ये भी बारह और ये भी बारह। ठीक है, अभी नाइन्टी डिग्री पे कट करते हैं तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारे पास डी सी स्क्वायर जो आएगा हमारा E C square plus E D square के इक्वल आएगा, जो कि है ई सी है हमारा पैंतीस, तो पैंतीस का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर, पैंतीस का है one twenty, one two two five, one forty four, one two two five, one forty four, nine six three one. ठीक है, तो डी सी का स्क्वायर जो आया वन थ्री सिक्स नाइन आया, डी सी जो आया under root one three six nine, जो कि होता है हमारा थर्टी सेवन का। ठीक है, थर्टी सेवन का स्क्वायर रूट होता है, तो सैंतीस सेंटीमीटर इसके साइड हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, a wire is in the shape of a circle of area 154 centimetre square, if it's, if it is bend in the form of square then what is the area of square. ठीक है, ये बोला है कि एक सर्कुलर शेप में एक वायर थी, ठीक है, जिसका एरिया हमें दे रखा है 154, इसका एरिया जो है 154 सेंटीमीटर स्क्वायर है, हमें इसका रेडियस नहीं पता। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वायर की लेंथ निकालेंगे, उसके लिए हमें क्या करना है, इसका सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा, और उसी को, इसी को बैंड करके इन्होंने एक स्क्वायर बनाया है। ठीक है, तो इस स्क्वायर का एरिया पूछा है क्या होगा, तो इस स्क्वायर का Perimeter और इस सर्कल का Perimeter दोनों का सेम होगा। ठीक है, Perimeter क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि सेम वायर से बने हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसका रेडियस निकालना पड़ेगा। तो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर 154, तो twenty two by seven into R square one fifty four, तो आर स्क्वायर जो आया one fifty four into seven by twenty two, दो ये चौदह कैंसिल करा सात, तो फोर्टी नाइन, तो आर जो आया हमारा आया सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, आर सेवन सेंटीमीटर आ गया। अब इसका सरकमफ्रेंस अगर हम निकालें तो टू पाई आर होता है, two into twenty two by seven into radius हमारा है सात, कैंसिल करा तो चवालीस सेंटीमीटर। अब इसका Perimeter और स्क्वायर का Perimeter बराबर होगा, तो फोर इंटू साइड जो है वो होता है स्क्वायर का चवालीस, तो साइड जो आएगी इसकी वो आएगी ग्यारह सेंटीमीटर, इसकी आएगी ग्यारह सेंटीमीटर। अब पूछा गया इसका एरिया, तो इसका एरिया होता है साइड इंटू साइड, तो ग्यारह को ग्यारह से करेंगे तो one twenty one centimetre square इसका आंसर होगा। अगला है the perimeter of a trapezium is 188 centimetre and its area is this. If the distance between the parallel side is 25 then what is the sum of the non parallel side. तो एक यहाँ पर एक ट्रेपेजियम बना देते हैं, तो पैरेलल साइड हमारा ए और बी है, ठीक है, और जो है दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो 25 सेंटीमीटर, और इसका एरिया भी गिवन है, Perimeter भी गिवन है, ठीक है। अब हमें ये बोला है कि सम बताना है इसकी नॉन पैरेलल साइड का, तो इसका जो एरिया का फॉर्मूला होता है वो होता है one by two into sum of parallel side into distance between the parallel side, मतलब कि एच हमारा 25 दे रखा है, तो one by two into A plus B into twenty five equal to है वन वन सिक्स टू फाइव, ठीक है, ये है। तो यहाँ से ए प्लस बी हम पहले निकाल सकते हैं, one six two five into two ऊपर और ट्वेंटी फाइव नीचे, इसको कैंसिल करेंगे पाँच और ये तीन दो पाँच, फिर कैंसिल करा छः और पाँच, तो ए प्लस बी जो आया एक सौ तीस सेंटीमीटर, मतलब पैरेलल साइड का सम इतना है, और टोटल Perimeter जो है हमारा वो दे रखा वन एट्टी एट, ठीक है, जिसके अंदर दोनों नॉन पैरेलल साइड भी है, ए बी सी और डी, ठीक है। तो नॉन पैरेलल साइड एक्स और वाई ले लेते हैं, तो x plus y plus A plus B जो है हमारा वन एट्टी एट है, इनका सम हमें दे निकाल लिया वो एक सौ तीस है, तो एक्स प्लस वाई बोला है, तो one eighty eight minus one thirty, तो ये हो जाएगा वन फिफ्टी, ये आएगा fifty eight centimetre, option number D. Next है perimeter of a rectangle is one hundred and four centimetre, rectangle का Perimeter दे रखा है, and the ratio of the length and breadth, उसका रेश लेंथ और ब्रेथ का रेशो दे रखा है। रेक्टेंगल ये रहा है, लेंथ हमारा एट एक्स ले लिया, ब्रेथ हमारा फाइव एक्स है, और इसका Perimeter दे रखा है, एरिया बोला है क्या होगा इसका, तो इसका Perimeter जो होता है वो होता है two into length plus breadth, ठीक है, तो टू इंटू लेंथ हमारा एट एक्स प्लस ब्रेथ हमारा फाइव एक्स बराबर में वन ज़ीरो फोर, तो इसको करेंगे तो तेरह, तेरह और दो छब्बीस, एक्स हो जाएगा वन ज़ीरो फोर, तो एक्स की वैल्यू आएगी वन ज़ीरो फोर अपॉन में ट्वेंटी सिक्स, कैंसिल करेंगे इसको तो वन थ्री फिफ्टी टू, इसको कैंसिल करा तो ये कितना हो जाएगा हमारा तेरह चौक बावन, एक्स की वैल्यू आ गई चार, तो लेंथ हो जाएगा आठ चौक बत्तीस और ब्रेथ हो जाएगा पाँच पाँच चौक बीस, ठीक है। पूछा क्या है इसका एरिया, तो लेंथ इंटू ब्रेथ निकालना है, बत्तीस गुना बीस, six four zero centimetre square, option number A. अगला क्वेश्चन है, how many time a wheel of diameter 105 centimetre will rotate to cover a distance of 330 metre. ठीक है, 330 मीटर की दूरी तय करने के लिए 105 सेंटीमीटर व्यास वाले एक पहिए को कितने चक्कर लगाने होंगे। ठीक है, एक पहिया है, व्हील है, ठीक है, इसका डायमीटर जो है वह है 105 सेंटीमीटर है। ठीक है, अब बोला है कि अगर इसे 330 मीटर का डिस्टेंस कवर ना हो, कवर करना हो तो कितना उसे चक्कर लगाने पड़ेंगे, तो इसके लिए हम इसका सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो सरकमफ्रेंस के लिए इसका सबसे पहले रेडियस जो है इसका डायमीटर का हाफ 105 बाई टू हो जाएगा। ठीक है, इसका जो सरकमफ्रेंस है वो होता है टू पाई आर, तो two into twenty two by seven radius है one zero five by two, दो से दो कैंसिल, सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस, तो इसका जो सरकमफ्रेंस आया twenty two into one five, पंद्रह दूनी तीस, तीस दो तीस और तीन तैंतीस सेंटीमीटर। ठीक है, एक चक्कर में वो उतना डिस्टेंस कवर करता है। अब देखिए यहाँ पर टोटल डिस्टेंस जो है, टोटल डिस्टेंस जो है 330 मीटर है। इसको तो इसको मीटर में चेंज करेंगे तो एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो ये आएगा 330 गुना 100 सेंटीमीटर, तो ये आएगा थ्री थ्री और तीन ज़ीरो सेंटीमीटर। तो इतना डिस्टेंस वो कितने चक्कर में कवर करेगा। ठीक है, तो इसको हम डिवाइड कर देंगे, ये जो डिस्टेंस दे रखा है हमारा 33,000, ठीक है, तो 33,000 जो डिस्टेंस है 33000 को एक चक्कर में जितना कवर करा उससे डिवाइड कैंसिल करा, तो ये आया हमारा 1 0, तो 100 चक्कर में वो इतना डिस्टेंस कवर कर लेगा। अगला है, if the area of a square A is equal to the area of the circle of a circle B, then the ratio of the perimeter of A and B. तो यहाँ पर बोला है कि स्क्वायर है एक, ठीक है, स्क्वायर हमारा ये ए है और एक सर्कल है बी, बी एक सर्कल है, दोनों का जो एरिया है वो इक्वल है। ठीक है, तो इसकी साइड अगर मैं ए ले लूँ और इसका रेडियस are ले लूँ तो इसका जो एरिया है वो होता है ए स्क्वायर और इसका होता है पाई आर स्क्वायर होता है। ठीक है, और पूछा क्या है, रेशो पूछा है इनके Perimeter का, ए और बी के, तो Perimeter Perimeter of A upon में Perimeter ऑफ बी पूछा है, ठीक है। तो इसका होता है हमारा फोर इंटू ए और इसका होता है टू पाई आर, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं निकालूं ए की वैल्यू निकालूं तो ए हो जाएगा हमारा अंडर रूट पाई और आर, ठीक है, ये वहाँ जाके स्क्वायर रूट बन जाएगा। तो यहाँ पर फोर इंटू ए की जगह में रूट पाई आर हो जाएगा, नीचे टू पाई आर है, दो से कैंसिल करा दो हो गया, आर से आर कैंसिल। अब रूट पाई को पाई से कैंसिल करेंगे तो ये रूट हट जाएगा, नीचे एक रूट का पाई बचेगा, तो टू अपॉन में रूट पाई, तो इसका रेशो आएगा two is to root pi का। तो ऑप्शन नंबर जो है इसका फर्स्ट करेक्ट होगा, ठीक है। तो ये थे हमारे एरिया और Perimeter से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे गए थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.